दोस्तों, जब हम फ्लाइट जर्नी करते हैं तो एयरपोर्ट पहुंचने से पहले हमको एक सामान का जरूरत पड़ता है, वो है लगेज वेटिंग स्केल। अगर घर में हम वेट जो है मेजर कर लेते हैं तो एयरपोर्ट में हमको ज़्यादा पैसा देने का जरूरत ही नहीं पड़ता। तो ये वीडियो में मैं आपके लिए एक बेस्ट क्वालिटी का लगेज वेटिंग स्केल लेकर आया हूँ। Hi friends, this is Bibhu Dutta from Sahu Techno Guide. आज का ये वीडियो में हम Unboxing & Review करने वाले हैं Boldfit LED display luggage weighting scale का। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर subscribe कीजिए एंड लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So friend, let's get started. दोस्तों, अगर आप मार्केट में लगेज वेटिंग स्केल देखने जाएंगे तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, बट इसका क्वालिटी बहुत ही खास है। इसमें आपको एक छोटा सा एलईडी डिस्प्ले मिलता है जहां से आप वेट जान सकते हैं। इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत सॉलिड है एंड कंपनी आपको इसके ऊपर वन ईयर का वारंटी देता है। एंड सबसे खास बात है कि इसका एक्यूरेसी बहुत बेहतर है। तो ये वीडियो में मैं आपको सभी डिटेल्स दिखाने वाला हूं। तो पहले कर लेते हैं इसका Unboxing. बॉक्स पैक का फ्रंट साइड में ही मेंशन किया गया है Boldfit luggage weight scale and इसका बैक साइड में डिटेल्स दिया गया है, जैसे कि ये अप टू 50 केजी का सामान आप इसमें वेट कर सकते हैं। एंड इसमें आपको एक weight scale मिलता है एंड एक बैटरी मिलता है। तो अभी हम इसको ओपन कर देते हैं। तो ऐसे ही पैकिंग में ये आपको मिलता है। तो कंपनी यहाँ पे एक पेपर डॉक्यूमेंट कुछ प्रोवाइड किया है जिसमें क्यूआर कोड दिया गया है, जिसको स्कैन करके आप इसका फुल ट्यूटोरियल जो है वो देख सकते हैं। दूसरा जो है ये उसका यूजर मैनुअल है। तो इसमें आपको एक बैटरी भी मिलता है, उसके साथ साथ आपको weight scale भी मिलता है। तो इसमें एक छोटा सा डिस्प्ले दिया गया है, एक पावर बटन यहाँ पे दिया गया है, बोल्डफिट का बैजिंग यहाँ पे है। एंड इसको कैरी करने के लिए भी अच्छा प्रोविजन दिया गया है, जैसे कि आप इसको ऐसे कैरी कर सकते हैं। जब आप कोई भी सामान का वेट मेजर करेंगे तो इसको ऐसे आप पकड़ सकते हैं हाथ में। तो ये जगह में एक हुक दिया गया है। तो इसमें एक बेल्ट दिया गया है, ये बेल्ट के माध्यम से कोई भी सामान का वेट आप यहाँ से ऐसे मेजर कर सकते हैं। तो ये उसका बैटरी पैनल है, तो यहाँ पे ही बैटरी लगता है। तो इसको हम बैटरी को यहाँ पे इंसर्ट कर देते हैं। तो बैटरी को जब भी आपको इंसर्ट करना है तो बैटरी को ऐसे उल्टा रखना है, उसके बाद इसके अंदर ऐसे सेट कर देना है, उसके बाद ये कैप को आपको बंद कर देना है। तो डिस्प्ले अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे केजी में ये यूनिट शो कर रहा है एंड यहाँ पे जीरो जीरो है। तो जैसे ही इसमें कुछ भी वेट आता है, जैसे आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे नंबर्स आ गया, मीन्स जैसे ही वेट आप कैरी करेंगे तो यहाँ पे कितना वेट है वो शो कर देता है। तो ये जगह में एक बटन दिया गया है जिसके माध्यम से आप इसका पावर को ऑफ कर सकते हैं। जैसे अभी ये पावर ऑफ हो गया, यहाँ से पावर ऑन भी कर सकते हैं। तो कभी भी कोई भी सामान का वेट मेजर करने से पहले यहाँ पे अगर कुछ भी नंबर्स दिखता है तो सिचुएशन में आप ये बटन को प्रेस करके टार भी कर सकते हैं, मीन्स इसको जीरो भी कर सकते हैं। दोस्तों, जब भी आपको कोई बैग का वेट मेजर करना है तो सिंपल, जैसे ये एक ट्रॉली बैग है इसमें ये बेल्ट को ऐसे फंसा देना है, उसके बाद ये लॉक कर देना है। तो लॉक करने के बाद आप उसका वेट मेजर कर सकते हैं। एंड यहाँ से आप ऐसे ही उठा के जितना भी वजन अप टू 50 केजी तक आप इसमें आराम से वेट मेजर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं इसका पावर ऑन कर दिया तो यहाँ पे एक लाइट मिलता है जो कि बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है। अगर आपका घर का लो लाइट कंडीशन है तो वो जगह में भी आप इसका वेट देख सकते हैं। जैसे नॉर्मली आप देखे होंगे बहुत सारे weight scale है जिसमें लाइट नहीं रहता है, तो लो लाइट कंडीशन में आपको दिक्कत होता है कितना आपका वेट हुआ वो जानने के लिए, बट यहाँ पे लाइट दिया गया है, अगर अंधेरा भी है तो भी आप इसमें वेट मेजर कर सकते हैं। तो जैसे ही आप कोई भी बैग का वेट मेजर करेंगे तो इसका डिजिट जो है धीरे धीरे बढ़ता है। जैसे कि ये बैग का वजन जितना है वहां पे ये लॉक कर देता है, तो उसके बाद भी आप डिस्प्ले में देखेंगे तो भी आपको इसका वेट जो है पता चल जाएगा।
दोस्तों अभी weight scale में हम ये भरा हुआ गैस सिलेंडर को भी मेजर कर लेते हैं, तो यहाँ से पता चलेगा ये कितना एक्यूरेसी है। जैसे यहाँ पे बेल्ट दिया गया है, जस्ट आपको कोई भी सामान या लगेज वगैरह को अगर आपको weight scale करना है तो सिंपली ये हुक में उसे फंसा दीजिए, उसके बाद इसको ऑन कर दीजिए, इसका डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। तो यहाँ से मैं मेज़र करके आपको क्लोज लुक दिखाता हूँ। जैसे वेट करने के टाइम थोड़ा सा आपको रखना है, जैसे ये स्टील हो जाता है तो उसके बाद आपको छोड़ देना है। तो जैसे ये जगह में ये 27.24 दिखा रहा है, तो यहाँ से आप इसका क्लोज लुक देख सकते हैं, ये 27.24 शो कर रहा है।
तो ये weight scale में एक खासियत है, जैसे कि अगर आप ऐसे ही इसको आइडल छोड़ देते हैं तो 30 सेकंड के अंदर ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है, जिसमें आपका बैटरी सेव हो जाता है। तो ये weight scale को जितना मैं टेस्ट किया था इसका एक्यूरेसी बहुत ही अच्छा है। एंड और एक बात जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा, इसका बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन। ऐसे तो ये बहुत ही सॉलिड है, उसके साथ इसका डिजाइन जो है वो भी बहुत अच्छा बनाया गया है। नॉर्मली आप देखे होंगे बहुत सारे weight scale जो है एक ही हाथ में उठाना पड़ता है, जो कि अप टू 50 केजी तक थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है। बट इसका डिजाइन ऐसे किया गया है कि आप कोई भी वेट अगर मेजर करते हैं तो आपको ऐसे उठाना पड़ेगा, तो दो हाथ से अगर आप उठाते हैं तो आपको ज़्यादा तकलीफ भी नहीं होगा। उसके बाद इसमें लॉक फंक्शन है, बाद में भी आप आपका सामान वेट करने के बाद भी डिस्प्ले में जान सकते हैं कि आपका सामान का वेट कितना है।
दोस्तों लगेज weighting scale ऐसा एक डिवाइस है जिसका यूज़ बहुत ही रेयर रहता है। कभी कभार अगर हम ट्रैवल करते हैं तो ही हमारा सामान का वजन जो है हम इसमें मेजर करते हैं, या घर में कभी कभार गैस वगैरह का वेट अगर आपको मेजर करना है तो भी आप कर सकते हैं। बट थ्रू आउट देखा जाए तो इसका यूज़ बहुत ही रेयर रहता है। तो कंपनी आपको यहाँ पे जो बैटरी प्रोवाइड करता है, कंपनी के हिसाब से वो बैटरी आपको दो साल का बैकअप देगा। अगर आप मॉडरेट यूज़ करते हैं या बहुत ही कम यूज़ करते हैं तो दो साल से तीन साल आराम से ये बैटरी जो है चल जाता है। तो ये डिवाइस आपको Amazon डॉट इन में पाँच सौ पचास रुपये में मिल जाता है। तो ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं इसका बेस्ट परचेस लिंक दिया हूँ, वहाँ से क्लिक करके आप इसको परचेस कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इंटरेस्टिंग रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then stay tuned.